आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त, टेस्टी और देखते ही मुंह में पानी आ जाए वैसी street style अमृतसरी paneer bhurji की recipe. Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ निधि। ये पनीर भुर्जी अमृतसर की बहुत ही पॉपुलर और शानदार डिश है और इसे बनाने में हमें 10 से 15 मिनट ही लगती है। ये अमृतसरी पनीर भुर्जी को स्ट्रीट पे बनाते हैं तो इसके अंदर काजू की पेस्ट को नहीं डालते हैं। तो कौन सा सीक्रेट मसाला डाल के इसे एकदम सुपर टेस्टी डिलीशियस बनाते हैं, वो मसाले को जानना है तो recipe को अंत तक ज़रूर देखिएगा और recipe पसंद आ जाए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और इसी तरह की नई नई recipe को देखने के लिए मेरी चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब किया होगा तो ही मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है। अमृतसरी पनीर भुर्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे बेसन को रोस्ट करेंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने टू टेबलस्पून जितना बेसन का आटा लिया है और इसे हम एक पैन के अंदर रोस्ट करेंगे। गैस की फ्लेम को हमें स्लो कर देना है और स्लो फ्लेम पे हमें इसे लगातार चलाते हुए भूनना है। इसके अंदर अभी हम डालेंगे वन टेबलस्पून जितनी कसूरी मेथी को। बेसन और कसूरी मेथी को हम साथ में ही रोस्ट करेंगे। जब तक ये हल्का गोल्डन हो ना जाए तब तक हमें इसे भुनना है। हमें कैसे पता चलेगा कि ये अच्छे से भून चुका है कि नहीं? इसका कलर चेंज हो जाएगा, हल्का गोल्डन हो जाएगा और इसकी खुशबू पूरे किचन के अंदर फैल जाएगी। तो हमको पता चल जाएगा कि यहाँ पे बेसन बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुका है। एक मिनट के अंदर ही हमारा ये बेसन भून के तैयार हो चुका है। तो अभी हम गैस ऑफ करेंगे और ये बेसन को एक प्लेट के अंदर हम ट्रांसफ़र करेंगे। अभी हम शिमला मिर्च को चॉपर के अंदर चॉप करेंगे। यहाँ पे मैंने दो शिमला मिर्च लिया है और इसे मैंने रफली चॉप कर दिया है। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे और इसे हम चॉप कर लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारे शिमला मिर्च बहुत ही अच्छे से चॉप होके तैयार हो चुके हैं। तो इसी तरह से हम टमाटर को भी चॉप कर लेंगे। अभी हम शिमला मिर्च को एक प्लेट के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। टमाटर यहाँ पे मैंने चार नंग लिए हैं और इसे मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है और इसके अंदर हम अभी डाल देंगे। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप मिक्सर ग्राइंडर के अंदर भी ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते हुए भी आप इसे चॉप कर सकते हो। यहाँ पे हमारे शिमला मिर्च और टमाटर भी बहुत ही अच्छे से चॉप होके तैयार हो चुके हैं। तो अभी हम एक सीक्रेट मसाला तैयार करेंगे जिससे हमारी पनीर भुर्जी एकदम सुपर टेस्टी बनेगी। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है और पैन के अंदर हम डालेंगे टू टेबलस्पून जितना ऑयल को और इसके अंदर हम डालेंगे टू टेबलस्पून जितना रेड कश्मीरी मिर्च को। गैस की फ्लेम को हमें स्लो रखना है और स्लो फ्लेम पे हमें इस मिर्ची को भूनना है।
अभी हम यहाँ पे डालेंगे दही को। दही मैंने यहाँ पे एक कप जितना लिया है और इसके अंदर हम डाल देंगे और इसे हम कंटिन्यू चलाएंगे। दही और मिर्ची बहुत ही अच्छे से कुक हो चुकी है तो अभी हम गैस ऑफ कर देंगे और गैस ऑफ करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे ढेर सारे मसाले। सबसे पहले हम यहाँ पे डालेंगे वन टेबलस्पून जितना धनिया जीरा पाउडर को और वन फोर टी एस पी जितना हम डालेंगे चाट मसाला और वन टेबलस्पून जितना हम डालेंगे पाव भाजी मसाला। आप कोई भी ब्रांड का यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने हाफ टी एस पी जितनी काली मिर्च और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे सांभर मसाला लिया है, इसे भी हम इसके अंदर डाल देंगे और टू पिंच जितनी हम यहाँ पे हींग को डालेंगे। वन टेबलस्पून जितना हम यहाँ पे किचन किंग मसाला डालेंगे और वन टेबलस्पून जितना हम डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर को और हाफ टी एस पी जितनी हम हल्दी पाउडर को डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे बेसन और कसूरी मेथी को, जो हमने पैन के अंदर भून के तैयार किया है वही बेसन और कसूरी मेथी को इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे हाफ ग्लास जितना पानी को। पानी डालने के बाद हम गैस को ऑन कर देंगे और इसे हम पकाएंगे। ये अमृतसरी पनीर भुर्जी का सीक्रेट मसाला है। यही मसाला डाल के पनीर भुर्जी को सुपर टेस्टी और डिलीशियस बनाते हैं। सच में फ्रेंड्स, इसका टेस्ट तो एकदम लाजवाब है और एकदम फ्लेवरफुल बन के तैयार हो जाता है और यही मसाला पनीर भुर्जी की जान है। यहाँ पे हमारा मसाला बन के तैयार हो चुका है तो अभी हम गैस ऑफ करेंगे और इसे हम साइड में रखेंगे और एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई के अंदर टू टेबलस्पून जितना हम बटर को डालेंगे। पनीर भुर्जी को स्पेशल टेस्ट देने के लिए इसके अंदर बटर ही डाला जाता है और बटर जल ना जाए इसके लिए यहाँ पे हम वन टेबलस्पून जितना ऑयल को डालेंगे। आप यहाँ पर बटर नहीं डालना चाहते हो तो कोई भी ऑयल का भी यूज़ कर सकते हो। अभी हम इसके अंदर एक तेज़पत्ता डालेंगे और इसे हम दो टुकड़े करके डालेंगे। बटर अच्छे से मेल्ट हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे चॉप किए हुए शिमला मिर्च को और इसे हम अच्छे से सौते कर लेंगे। शिमला मिर्च सौते हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे चॉप किए हुए टमाटर को। टमाटर और शिमला मिर्च अच्छे से कुक हो जाए इसके लिए यहाँ पे हम सबसे पहले डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक को। नमक डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करके इसे ढक के हम दो से तीन मिनट तक हम इसे कुक होने के लिए छोड़ देंगे। टमाटर और शिमला मिर्च यहाँ पे हमारे कुक होते हैं तब तक यहाँ पे हम पनीर लेंगे। पनीर मैंने वज़न में 200 ग्राम लिया है और इसे हम ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहो तो इसे क्रम्बल भी कर सकते हो।
दो मिनट के अंदर ही हमारे टमाटर और शिमला मिर्च बहुत ही अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे सीक्रेट मसाला जो हमने तैयार किया है। पूरा मसाला हम इसके अंदर डाल देंगे और पैन के अंदर जो हमारा मसाला चिपका हुआ है इसे हम वेस्ट नहीं करेंगे। इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। जो पनीर को हमने ग्रेट करके तैयार किया है वही पनीर को हम इसके अंदर डाल देंगे। थोड़ा सा पनीर हम साइड में रख देंगे गार्निशिंग के लिए। अभी हम इसके अंदर डालेंगे टू टेबलस्पून जितनी फ्रेश क्रीम को, जो दूध के ऊपर जम जाती है वही वाली फ्रेश क्रीम को मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। तो हम इसे भी मिक्स कर लेंगे और इसे ढक के हम दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। तीन मिनट के बाद यहाँ पर देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से यहाँ पे हमारी सब्जी कुक हो चुकी है। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबलस्पून जितना गरम मसाला और जो पनीर को हमने बचा के रखा था वो पनीर को हम इसके ऊपर डाल देंगे। और थोड़े से टमाटर और शिमला मिर्च को भी मैंने साइड में रख दिया था, तो वही टमाटर और शिमला मिर्च को भी हम इसके ऊपर डाल देंगे। तो ये शिमला मिर्च और टमाटर डालने से सब्जी के अंदर क्रंचीनेस आता है, तो बहुत ही अच्छा लगता है। अभी हम इसके ऊपर फ्रेश फ्रेश धनिया पत्ती को डालेंगे। यहाँ पे हमारी super tasty delicious Amritsari paneer bhurji बनके तैयार हो चुकी है और सर्विंग के लिए तैयार है। तो अभी हम इसे ब्रेड के साथ सर्व करेंगे। किचन के अंदर से आप 10 से 15 मिनट के अंदर काम ख़त्म करके बाहर निकलना चाहते हो तो ये recipe एकदम परफेक्ट है। ये अमृतसरी पनीर भुर्जी को आप पाव, कुलचा, पराठा, रोटी, नान के साथ भी सर्व कर सकते हो। अमृतसरी पनीर भुर्जी को स्ट्रीट के ऊपर जब भी सर्व करते हैं तो इसके साथ हमें खजूर इमली की चटनी और ग्रीन चटनी के साथ सर्व करते हैं। तो इसी तरह से हमने यहाँ पे इसे सर्व किया है और साथ में ब्रेड को भी सर्व करते हैं। तो परफेक्ट उसी तरह से हमने यहाँ पे इसे सर्व किया है। अभी हम इसके ऊपर नींबू को निचोड़ के और बहुत ही टेस्टी अमृतसरी पनीर भुर्जी को एंजॉय करेंगे। आपको ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। recipe अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसी तरह की मैंने ढेर सारी जैन पंजाबी recipe आपके साथ शेयर की हुई है, जैसे कि पनीर पटियाला, पनीर अंगारा, शाही पनीर, वेज कोल्हापुरी, पनीर चिंगारी, lauki kofta curry, paneer patiala kofta, मेथी मटर मलाई, दम मसाला कॉर्न, लौकी भरता, सभी सब्जियों की recipe की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां जाकर आप देख सकते हो। ये सब recipe देखने के बाद अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा और इसी तरह की नई नई recipe को देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।